हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी थर्टी फोर साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन। तो देखिए, मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का कपड़ा है। अगर आप इस तरीके का डिज़ाइन अपने ब्लाउज़ के लिए बनाते हैं तो आप अपने साइज़ में डीप नेक का मेज़रमेंट लीजिएगा अपने साइज़ के अकॉर्डिंग। सबसे पहले कटिंग करने के लिए मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को सीधा कर रही हूँ। इसके बाद टोटल लेंथ लेनी है। तो जितना भी लेंथ आपको अपने ब्लाउज़ का तैयार रखना है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप टोटल लेंथ लीजिएगा। तो टोटल लेंथ मैंने रखी है चौदह इंच, शोल्डर लिए हैं मैंने यहाँ पर पाँच इंच, आर्म होल लिए हैं साढ़े पाँच इंच। तो इस तरीके से शोल्डर और आर्म होल की लाइन मैंने यहाँ पर बना ली है। इसके बाद मैंने चेस्ट का चौथा भाग यहाँ पर लिया है। तो चेस्ट का चौथा भाग होगा साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। इस तरीके से मैंने यहाँ पर लाइन बना ली है और इसके बाद अब मैं आर्म होल की गोलाई दे रही हूँ। सवा एक इंच पर मैंने बैक पार्ट के आर्म होल की गोलाई दी है। कमर का मेज़रमेंट लेंगे, कमर है अट्ठाईस इंच, उसका चौथा भाग लेंगे यहाँ पर हम सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। तो मेरी मार्किंग यहाँ पर पूरी हो गई है और अब मैं कर रही हूँ इसका कटिंग। तो देखिए, मैंने यहाँ पर इसका कटिंग कर लिया है और अब मैं इसे मेन कपड़े पर रखकर कट कर रही हूँ। मेन कपड़े पर रखकर मैंने इसे कट कर लिया है और अब लेना है गले का मेज़रमेंट। गले की जो विड्थ है वो रखी है सवा दो इंच। गले की टोटल लेंथ ली है मैंने यहाँ पर दस इंच और नीचे से नेक विड्थ लिया है मैंने तीन इंच। तो इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर मार्किंग कर सकते हैं। ये देखिए, गले का जो नाप है वो आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। सिंपल पान नेक जो होता है वो गला मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो पान गला हमने यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है इस तरीके से और इसे कट कर लेना है। तो गले का जो कटिंग है वो मैंने कर लिया है यहाँ पर। गले का कटिंग करने के बाद अब मैंने लिया है पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग के ऊपर जो कटिंग किया हुआ गला है वो हमने इस तरीके से रख लेना है और एज it is marking कर देनी है। गले की मार्किंग करने के बाद बाहर की तरफ से एक इंच पेस्टिंग को बढ़ाते हुए हमने इसे कट करना है और अस्तर वाले कपड़े के ऊपर रखकर इसे अटैच कर लेंगे। अगर आपके पास एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं होता है तो आप बैक पार्ट के ऊपर भी इसे अटैच कर सकते हैं। तो देखिए, कटिंग मेरी पूरी हो गई है। अब हम करेंगे इसका स्टिचिंग। सबसे पहले देखिए, हमने यहाँ पर मेन कपड़े को इस तरीके से रखना है और अस्तर वाले फैब्रिक को इसके ऊपर रखेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से हमें पिन के साथ इसे अटैच कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। और अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो एक कॉर्नर की सिलाई लगाकर हमने अस्तर के कपड़े के साथ मेन कपड़े को अटैच करना है। सबसे पहले सिलाई मैंने गले के ऊपर लगाई है।
गले पर सिलाई लगाने के बाद बाहर की तरफ सिलाई लगाएंगे। बाहर की तरफ सिलाई लगाते समय आप कपड़े को हाथ से इस तरीके से फिनिशिंग देते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। तो देखिए सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है और जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा उसे हमने कट करके निकाल देना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ गले के बीच का फैब्रिक निकाल रही हूँ। अब हमने बाहर की तरफ से भी एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। बाहर की तरफ से भी एक्स्ट्रा फैब्रिक को मैंने यहाँ पर कटिंग कर दिया है, दोनों तरफ से अच्छे से फिनिशिंग कर दी है। अब लेना है गले वाला पार्ट। तो पेपर पेस्टिंग को अस्तर वाले कपड़े के ऊपर हमने सिलाई लगाकर अटैच करना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसे अटैच कर दिया है और बाहर की तरफ से एक इंच बढ़ाते हुए हमें इसका कटिंग कर देना है। छोटे-छोटे कट यहाँ पर लगा लेंगे और इसे फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने इसे फोल्ड कर देना है बाहर की तरफ से। तो ये पैटर्न मेरा रेडी हो गया है। इसके बाद मैं अब इसे अटैच कर रही हूँ ब्लाउज़ के साथ। तो दोनों तरफ से अच्छे से हमें पिन लगाकर इसे अटैच कर देना है। ये देखिए इस तरीके से। और अब मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो एक पैर का मार्जिन लेते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है और बीच में से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को मैंने यहाँ पर कटिंग कर दिया है और पूरे ही नेक पर छोटे-छोटे कट लगा दिए हैं। ये कट लगाने से जो गला है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पलट के सीधा हो जाएगा। तो आप यहाँ पर कट लगा लें और कपड़े को कर लें अंदर की तरफ फोल्ड। हाथों से कपड़े को अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेना है जो गले के यहाँ से फैब्रिक है, और अच्छे से इसकी फिनिशिंग कर लेनी है। अब मैं इसके ऊपर सिलाई लगा रही हूँ। तो यहाँ पर हमने फिनिशिंग की एक सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर पूरे ही नेक के ऊपर सिलाई लगा ली है अच्छे से और सेंटर से कपड़े को फोल्ड करना है। यहाँ पर हमने चार इंच की लेंथ में प्लेट्स लगानी है। तो दोनों ही तरफ इसी तरीके से हम यहाँ पर प्लेट्स अटैच कर लेंगे और लगाएंगे नीचे की तरफ कमर पट्टी। तो देखिए हमने यहाँ पर नीचे की तरफ कमर पट्टी भी अटैच कर लेनी है। नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को इस तरीके से सिल लेंगे और एक सिलाई पट्टी को इस तरफ रखते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है और पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है।
ये देखिए, पट्टी को मैंने अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है और अब मैं इसका डिज़ाइन तैयार कर रही हूँ। तो डिज़ाइन तैयार करने के लिए मैंने ली है यहाँ पर पट्टी दो इंच की। उससे पहले मैं यहाँ पर एक मार्किंग कर रही हूँ। तो गले के यहाँ पर हमने वन इंच का गैप रखते हुए मार्किंग कर लेनी है। आप आधा इंच का गैप भी ले सकते हैं। पूरे नेक पे इस तरीके से मार्किंग करके हमें यहाँ पर एक लाइन बना लेनी है। अब देखिए, मैंने यहाँ पर एक पट्टी ली है जिसकी विड्थ है दो इंच की और पट्टी को हमें डबल फोल्ड करते हुए सीधी सीधी सिलाई लगाते जाना है। ये देखिए, इस तरीके से पट्टी को डबल फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे। पट्टी मैंने तैयार कर ली है और इसके बाद अब मैं इसे कट कर रही हूँ। तो यहाँ पर हमने इसे छोटे पीसेस में कट कर लेना है और इसी तरीके से मैंने एक और पट्टी तैयार की हुई है, उसे भी मैं यहाँ पर कट कर रही हूँ। तो सभी पट्टियों को मैंने कट कर लिया है। अब इसे गले के ऊपर लगाना है। तो गले के ऊपर से हम इसे लगाना शुरू करेंगे। ऊपर से आधा इंच का गैप छोड़ दीजिएगा और बिल्कुल पास पास में लगाना है, ज़्यादा गैपिंग नहीं रखनी है इसमें। पट्टियों को मैंने पूरे ही नेक के ऊपर अटैच कर दिया है, ये देखिए। और अब इसके बाद मैं इसके ऊपर फ्रिल बनाकर लगाऊंगी। तो फ्रिल के लिए मैंने यहाँ पर पट्टी ली है। पट्टी की जो विड्थ है वो रखी है मैंने यहाँ पर तीन इंच की। आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। और पट्टी को आपको डबल फोल्ड करते हुए सीधी सीधी एक सिलाई लगा देनी है इसके ऊपर। पट्टी को मैंने सीधी सिलाई लगा दी है और अब इसके बाद इसके एक्स्ट्रा धागे निकाल देना है कट करके और बनानी है इसकी फ्रिल। तो यहाँ पर हम मशीन के अंदर इसे लगाएंगे और एक एक करके फ्रिल यहाँ पर बनाएंगे। ये देखिए, फ्रिल हमारी एक जैसी ही बननी चाहिए और पूरी ही पट्टी को हमने फ्रिल बनाकर तैयार कर लेना है। फ्रिल बनाकर मैंने तैयार कर लिया है इसे और इसके बाद मैं फिर से इसका एक्स्ट्रा कपड़ा जो है वो कट करके निकाल रही हूँ। तो जितने भी धागे हैं वो हमने लगाने से पहले ही कटिंग कर देने हैं ताकि ये ब्लाउज़ के अंदर दिखे ना। और इसके बाद देखिए, जो मैंने यहाँ पर मार्किंग की थी, मार्किंग के ऊपर ही फ्रिल को मैं अटैच कर रही हूँ। इस तरीके से हमें यहाँ पर फ्रिल को अटैच कर देना है।
ये देखिए, पूरे ही नेक के ऊपर मैंने फ्रिल को लगाकर तैयार कर लिया है। इसके बाद हमें ऊपर की तरफ सिलाई लगा देनी है और उसके बाद ही एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकालना है। तो ये फ्रिल मैंने यहाँ पर अटैच कर दी है। इसके बाद मैं लगा रही हूँ इसके ऊपर लेस। गोल्डन कलर में मैंने यहाँ पर लेस लिया है और गले के शेप के अकॉर्डिंग हमें इसे अटैच कर देना है। फ्रिल का जो मार्जिन है वो पूरा लेस के साथ ही कवर हो जाना चाहिए। इस तरीके से हम यहाँ पर लेस को लगाएंगे। ये देखिए, तो मैंने यहाँ पर लेस को अटैच कर दिया है। अब मैं इसके अंदर लगा रही हूँ डोरी। तो देखिए, यहाँ पर जो लूप हमने अटैच किए हैं उसके सभी के अंदर से हमें डोरी को इस तरीके से निकाल लेना है। ऊपर की तरफ से एक्स्ट्रा जो डोरी है उसे हमने कट करके निकाल देना है और इसी के साथ मेरा ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।